Gulshan Kumar, Aamir Khan और bhushan kumar, तीनों के बारे में खबर एक ही है, लेकिन तीनों के बारे में जुड़ी हुई है। पूरा इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे भूषण, अ, gulshan kumar जी के साथ क्या-क्या हुआ था। gulshan kumar वो इंसान है जिन्होंने संगीत का एक अलग लेवल पे नाम दिया था और साथ ही साथ ये सारे गाने जो आपने बचपन में सुने होंगे, मैंने भी बचपन में बच्चा था तब ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय आशा भोसले जी का था और बहुत ऐसे गाने और खुद gulshan kumar गाते थे मंदिर में भगवे पूरा वो भगवा वो लेके और वो सब करके। यहाँ की आपको पता है हिंदू शास्त्र के खिलाफ अंडरवर्ल्ड हमेशा रहा है, क्योंकि अंडरवर्ल्ड में कोई हिंदू नहीं जाता, ठीक है। मैं कौन से धर्म का जाता है नहीं बोलूँगा, लेकिन साले ये वही थे। उन्होंने gulshan kumar को सिर्फ और सिर्फ, gulshan kumar किसी के दुश्मन नहीं थे, gulshan kumar सिर्फ अपने धर्म के लिए किसी के किसी धर्म से नफरत नहीं करते थे। gulshan kumar सिर्फ अपने धर्म के पूजा पाठ करते थे, भगवान शिव के भक्त थे और वो गाना गाते थे। यार उनका काम है गाना गाना। अब मैं भगवान शिव के ऊपर डांस करूंगा तो क्या मेरे को उड़ा देगा कोई? ये क्या गलत बात होती है? तो ऐसे ही gulshan kumar ने सिर्फ इतना किया था। और gulshan kumar डोनेट बहुत करते थे, गरीबों को दर्द समझते थे और बहुत सारा डोनेट करते थे। ये अंदर की बात है, किसी ने मुझे कहा था बहुत साल पहले कि gulshan kumar इस टाइप के थे, किसी गरीब को देखते थे ना तो कांच खोल देते, ऐसे दस हज़ार की गड्डी देते निकल जाते थे। वो नाइन्टीज़ की बात कर रहा हूँ, उस टाइम दस हज़ार बड़े मायने रखते थे और ऐसे भी कई सारे डोनेशंस वगैरह करते थे। ये tseries यहाँ तक कि म्यूजिक लोगों को सस्ते से सस्ते में पड़े तो आपको देखा होगा वीनस, एच एम वी टिप्स उस टाइम हाईलाइटेड थे, एच एम वी की बहुत महंगी रहती थी, यशराज की भी महंगी रहती थी। tseries एक ऐसी कैसेट थी जो उस टाइम कैसेट होती थी, बहुत सस्ती होती थी। बाकी कैसेट पचास रुपये टाइम्स, टाइम्स, टाइम्स की और टाइम्स म्यूजिक की होती थी सर फोर्टी फाइव पचास की, एच एम वी की सेवेंटी फाइव सिक्सटी फाइव की, यशराज की और वही सेवेंटी फाइव सिक्सटी फाइव की सिक्सटी की, लेकिन tseries की थर्टी फाइव की होती थी। ऐसे ही जब सीरीज आई tseries की, वो सीडी, सीडी आई थी, सीडी जब आई थी तब सिर्फ तुम और ये सब tseries के गाने थे, तो वो गाने थे डेढ़ सौ रुपये की सीडी आती थी और बाकी के तीन सौ साढ़े तीन सौ ऐसे। आ, मेरे पास दिल लगी की सीडी थी, दिल लगी सनी देओल बॉबी देओल की पिक्चर आई थी, वो अच्छे म्यूजिक इसकी थी। और सिर्फ तुम की सीडी थी जो tseries की थी, तो डेढ़ सौ रुपये की tseries की सीडी आती थी और बड़े अच्छे गाने रहते थे। तो ये क्वालिटी भी अच्छी थी, म्यूजिक क्वालिटी, सिर्फ तुम के गाने तो बहुत अच्छे थे। लेकिन हाँ, बात यहाँ पे नहीं है। तो उस टाइम gulshan kumar फुल पार्ट भजा पार्ट के भजन कीर्तन करते थे, म्यूजिकल इंडस्ट्री में म्यूजिक सस्ते से सस्ते में बेचते थे, डोनेशन करते थे। अब तुमको और क्या चाहिए? लेकिन ये भगवा कपड़ा देख के ये अंडरवर्ल्ड वालों को बात हजम नहीं हुई और कुछ खान गैंग को bollywood की, लेकिन उनको हजम नहीं हुई बात, क्योंकि वो इंडस्ट्री को, ये कला क्षेत्र को अंडरवर्ल्ड का कब्जा बनाना चाहते हैं। और उस टाइम ये हरामखोर सरकार थी, क्योंकि ये उस टाइम ये नहीं थे और उन सरकारों ने कुछ किया नहीं इसके खिलाफ, और इसीलिए एक bollywood के ऊपर कब्जा बन गया है खान का और अंडरवर्ल्ड का और ये सब चीज़ें। कोई भी ये नहीं था, गवर्नमेंट का रिस्ट्रिक्शन नहीं था, इसीलिए। और इतने ही ऐसे कांड में एक इंसान जो बेचारा भगवान की आरती पूजा पाठ करता है, gulshan kumar, उनका किस तरह से उनका खात्मा किया गया ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। डायरेक्ट bhushan kumar साहब ऐसे नहीं, bhushan kumar पूरे के पूरे gulshan kumar जी के ऊपर नहीं है, लेकिन फिर भी माना जाता है। मैंने तो मैं उनको वैसे पर्सनली तो कभी मिला नहीं हूँ, उनकी बिल्डिंग में मैं Dance Class लेने जाता था, क्योंकि bhushan kumar जिस बिल्डिंग में रहते थे उसी बिल्डिंग में शेखर शेखर सुमन भी रहते थे, उसी बिल्डिंग में अदनान सामी भी रहते हैं, उसी बिल्डिंग में मेरी एक बहुत क्लोज मुझे बेटा मानती है वैसे एक आंटी भी थी पहले, अभी नहीं है, आ, मतलब अभी ज़िंदा है, लेकिन सुशांत की वजह से मैंने बोला इसके लिए वो अभी साथ नहीं है, लेकिन कुछ रीज़न से नहीं है, लेकिन वो भी बिहार की थी फिर भी नहीं है। देखो क्या बोलूँ मैं, लेकिन हाँ जाने तो छोड़ो, वो सब बातें अलग है। लेकिन <clears throat> उस बिल्डिंग में मैं जाता था। अब बात रही bhushan kumar की। bhushan kumar हमेशा ये चाहते थे, अब यहाँ amir khan कहाँ से आ गए मैं बताता हूँ। अब ये तो gulshan kumar की बात की, gulshan kumar के बेटे bhushan kumar, bhushan kumar ये हमेशा चाहते थे कि उनकी डैड की फिल्म की बायोग्राफी बनाई जाए और वो बायोग्राफी amir khan करे। इसीलिए कई सारे amir khan की फिल्मों में bhushan kumar ने म्यूजिक दिया और कई सारे amir khan की फिल्मों में bhushan kumar जी ने पैसे भी डाले और कई सारी फिल्में जैसे वो थग्स ऑफ हिंदुस्तान बहुत बड़ा लॉस हुआ फिर भी डाले। ये पिक्चर जो अभी आई थी लाल सिंह चड्ढा, उसमें भी bhushan kumar जी ने डाली। इस सिर्फ सिर्फ ये पूरा लॉस bhushan kumar जी ने इसलिए उठाया था ताकि आमिर खान लाल सिंह आमिर खान भूषण कुमार gulshan kumar जी की बायोपिक करें। लेकिन amir khan पता नहीं उस दिन से एक्सटेंड करते जा रहे, करते जा रहे, करते जा रहे, करते जा रहे और amir khan को समझ ही नहीं आया कि पहले अगर बायोपिक बना देते तो शायद कुछ हो पाता। लेकिन आज की डेट में bhushan kumar क्या सोचते हैं, क्या bhushan kumar जानते हैं कि अब gulshan kumar की बायोपिक बनेगी तो फिर वो चलेगी, क्योंकि amir khan है इसमें, क्योंकि amir khan के लाल सिंह चड्ढा का क्या हाल हुआ, और क्या amir khan bhushan kumar की gulshan kumar की बायोपिक करेंगे तो क्या amir khan का ये होगा? क्योंकि मुझे लगता है इसमें अब अब सिचुएशन ही बदल गई। अब amir khan मना कर रहे थे, अब amir khan हाँ कर रहे, क्योंकि amir khan का लाइफ चेंज हो गया, क्योंकि शायद amir khan की वजह से लोग देखे ना देखे, gulshan kumar की वजह से शायद देख सकते हैं। लेकिन अभी तक amir khan ने हाँ की नहीं की पता नहीं, सिर्फ बातें चल रही है। लेकिन ये बात सच है कि bhushan kumar जी amir khan के पीछे पड़े थे, बहुत सारी पिक्चरें फाइनेंस करवाई सिर्फ इस बेसिस पे कि शायद gulshan kumar की बायोपिक amir khan करे, क्योंकि bhushan kumar चाहते हैं कि उनके पिता की बायोपिक ऐसा इंसान करे जो परफेक्शनिस्ट हो, और amir khan का नाम परफेक्शनिस्ट में माना जाता है। वो बात अलग है कि लाल सिंह चड्ढा के पहले और ठग्स ऑफ हिंदुस्तान के पहले, क्योंकि ठग्स ऑफ हिंदुस्तान नहीं लगी मेरे को, तो ठीक नहीं लगी ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, मतलब उस लेवल पे नहीं लगी आमिर खान और अमिताभ बच्चन और पता नहीं, तो क्योंकि उस ज़माने में बात कुछ और थी ना, हम तो bollywood के फ़ैन थे उस ज़माने में, सुशांत के जाने के पहले की बात है। तो ये सब अब bhushan kumar और amir khan क्या डिसाइड होता है, क्या बायोपिक बनेगी gulshan kumar जी के ऊपर या नहीं बनेगी, ये मुझे thank you Sushant at the rate Gmail dot com पर ज़रूर बना बताइए, क्योंकि अब बायोपिक ही एक ऐसी चीज़ है वो शायद इन फिल्म स्टार को निकाला जा सकता है। क्योंकि आपको एक बात बताऊँ, रणबीर कपूर रणबीर कपूर की दे दनादन दे दनादन दे दनादन दे दनादन ऐसे ऐसे फ्लॉप जाती रही बचना है हसीनों और कुछ पिक्चरों के बाद, तो उनके करियर को संभाला एक ऐसा आदमी राजकुमार हिरानी और दूसरा संजय दत्त की बायोपिक, क्योंकि संजय दत्त की ही बायोपिक ऐसी थी जिसमें कमर कमर्शलाइज बहुत कुछ हो सकता था, ड्रग्स था, अंडरवर्ल्ड था, लड़कियां थी, ये थी वो थी, और और फिल्म स्टार था संजय दत्त, उसका नाम बहुत उछाला गया था, तो फिल्म स्टार का नाम ऐसे ही हाई पे होता है। तो ये सब रणबीर कपूर उसमें शूट भी कर गया रणबीर कपूर, और उसने एक्टिंग भी अच्छी की और मेकअप कड़क था, तो वो पिक्चर चल गई रणबीर कपूर की। उसके बाद अब आई थी शमशेरा जो नहीं चली, तो रणबीर कपूर का करियर सिर्फ और सिर्फ बायोपिक की वजह से टिक गया था, इतने साल उसने गैप वो झेल लिया। अब तो बायोपिक जो है वो देखा जा रहा है, लेकिन फिर भी कपिल देव इतने बड़े स्टार हैं क्रिकेटर के, लेकिन फिर भी रणबीर सिंह का बायो, उनके रणबीर सिंह ने बायोपिक की, लेकिन फिर भी वो नहीं हो पाई। वो बात अलग है कि बायोपिक में एक्चुअली हमको पता होता है कि एंड क्या होने वाला है, लेकिन कुछ बायोपिक ऐसी है जैसे कि sushant singh rajput की बायोपिक बोलो, या दिव्या भारती की बायोपिक बोलो, या फिर gulshan kumar की बायोपिक बोलो, या श्रीदेवी की बायोपिक बोलो, ये सब में एक मिस्ट्री है। वो मिस्ट्री उस फिल्म में क्या दिखाई जाएगी, इस वजह से शायद चल सकता है। ये एक बायोपिक का डिफरेंस है, क्योंकि क्रिकेटर की बायोपिक चलाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि क्रिकेट का एंड क्या होने वाला है सबको पता है। वो तो अगर बहुत ही बेहतरीन कोई एक्टर होगा sushant singh rajput जैसा, तो महेंद्र सिंह धोनी पिक्चर चल सकती है, वरना सचिन तेंदुलकर के भी डॉक्यूमेंट्री टाइप पिक्चर थी, वो भी कोई सुपर हिट नहीं थी। बाकी जो कपिल देव के भी पिट गई थी एटी थ्री, अजहरुद्दीन की अजहर भी पिट गई थी, एकता कपूर को बहुत बड़ा झटका लगा था अजहर की वजह से। हालांकि ये बात जो मैं तो सच ही बोलूँगा, इमरान हाशमी ने बहुत मेहनत की थी, क्योंकि उनके मैनेजर मेरे साथ उस टाइम स्विमिंग पूल में आते थे, उन्होंने कहा था बहुत हाथ खराब है, और उस टाइम इमरान हाशमी का बेटा कैंसर पेशेंट भी था। लेकिन बहुत <clears throat> मेहनत हर कोई करता है, लेकिन कला का टैलेंट बहुत कम लोगों में होता है, जैसे सुशांत के अंदर था, जिसने धोनी, सबको पता था एंड क्या होने वाला है क्रिकेट का, धोनी जिसमें वर्ल्ड कप जीता, उस वर्ल्ड कप जीतना पता था, क्लाइमैक्स में ए, एंड क्या है पिक्चर का पता था, फिर भी वो एक्टिंग की वजह से उसने पब्लिक को बांध के रखा। ऐसे ही कपिल देव का एक्टिंग रणबीर सिंह ने करने के बाद वो बांध नहीं पाया, तो पिक्चर नहीं चली। और उसके साथ साथ अभी लेकिन ये जो बायोपिक्स है, जैसे दिव्या भारती, श्रीदेवी, sushant singh rajput या फिर जिया खान या फिर gulshan kumar, इन बायोपिक का एंड क्या है पता नहीं। जैसे रजनीश ओशो की बायोपिक करने वाले थे amir khan, लेकिन अब बोलता, बोला जाता है कि रणवीर सिंह करने वाले हैं, लेकिन ये भी अभी तक पता नहीं है, क्योंकि रजनीश ओशो की भी जो एंड है वो अभी तक मिस्ट्री है। तो ये मिस्ट्री वाले जो है बायोपिक शायद चल सकते हैं। तो amir khan इस बारे में सोच रहे कि क्या किया जाए, लेकिन अब bhushan kumar क्या सोच रहे हैं कि इनको दिया जाए कि नहीं दिया जाए। तो इसीलिए मैं कहता हूँ आर्टिस्ट को एक सेकंड में बनाने वाला और एक सेकंड में बिगाड़ने वाला सिर्फ एक होता है, वो होता है ऑडियंस। आर्टिस्ट को जैसे महात्मा गांधी का एक शब्द था अहिंसा परमो धर्म, उनको यही बोलना चाहिए फिल्म वालों को कि प्रेक्षक ही हमारे सब सब, हमारा सब कुछ है, हमारा ऑडियंस ही हमारा धर्म है, ऑडियंस ही हमारी भगवान है, ऑडियंस ही हमारा सब कुछ है। यही कलाकार बोलना चाहिए, क्योंकि कलाकार का सारा का सारा बिजनेस ही ऑडियंस पे है। आज मान लो थोड़ी देर के लिए, मैं तो हीरो हीरो टाइप नहीं हूँ, लेकिन अगर मान लो थोड़ी देर के लिए मेरी कोई पिक्चर आती है और ऑडियंस मुझे, जैसे भेजा फ्राई कोई बड़ी पिक्चर नहीं थी, पचास लाख के अंदर बन गई थी, लेकिन बहुत करोड़ों कमाए उसने। तो अगर मेरी ऐसी कोई पिक्चर आ गई और एकदम स्टार बन गया, तो मुझे किसी प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर की ज़रूरत नहीं है, किसी की ज़रूरत नहीं है, लोग मेरे पीछे आएंगे क्योंकि ऑडियंस मेरे साथ है। तो ऑडियंस ही सब कुछ होती है। घंटा मैं मैं अगले दिन प्रोड्यूसर को बोल सकता हाँ भाई इतना पैसा लूँगा, करना है तो करो वरना नहीं करो। हाँ भाई ये पिक्चर नहीं नहीं इस पिक्चर में पान वान मसाला बेच रहा है, मैं नहीं बेचूंगा। हाँ कौन सा ब्रांड एंडोर्समेंट अच्छा ये शराब वराब मैं नहीं बेचूंगा भाई, अच्छा प्रोडक्ट है तो बताओ वरना नहीं बेचूंगा, क्योंकि मेरे साथ ऑडियंस है, तो मुझे ऑडियंस के साथ रहना है और ऑडियंस जैसे बोलेगी वैसे करना है, क्योंकि ऑडियंस ही भगवान है एक आर्टिस्ट के लिए। आर्टिस्ट को ऑडियंस बनाती है और ऑडियंस ही गिरा सकती है। तो इसीलिए ऑडियंस के साथ आर्टिस्ट को रहना चाहिए। कैसा गेम पलटा amir khan का, समझे। चलिए ऐसी अंदर की खबरों के साथ आप मेरे साथ बने रहिए, आप मेरे साथ, मैं आपके साथ, इंसाफ के लिए, bollywood की न्यूज़ के लिए, पॉलिटिक्स की पोल खोलने के लिए।